चलिए आज कुछ ऐसा बनाने की कोशिश करते हैं। और नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अंकित और मैं अपने चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग एक और आर्टिस्टिक अप्रोच के बारे में बात करेंगे जिसमें light and shades के थ्रू हम पोर्ट्रेट को फिनिश करेंगे। आप लोगों की बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि उसी जो हमने पहले एक आर्टिस्टिक पोर्ट्रेट को ड्रॉ करने की कोशिश किया था light and shades को यूज़ करके और डार्कनेस को यूज़ करके, तो उसमें आप लोगों ने बोला था कि और भी tutorial बनाइए। तो आज मैंने इनको एज अ रेफरेंस लिया है और, और इनको ड्रॉ करके देखते हैं कि कैसे ये ड्रॉ होते हैं। तो मैं अभी वही कर रहा हूँ, मैं वुडलेस पेंसिल को यूज़ कर रहा हूँ। graphite pencil है और चारकोल का नहीं होगा, इसमें ग्रेफाइट होगा पूरा का पूरा। तो अभी वुडलेस पेंसिल को यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहें तो आ, कोई भी पेंसिल जो आपके पास हो, वुड वाली पेंसिल, नॉर्मल पेंसिल, उससे भी कर सकते हैं। बस थोड़े से हायर ग्रेड की हो, जैसे कि फोर बी हो, सिक्स बी हो, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आपको चारकोल या ग्रेफाइट को फैलाने में ईजी रहता है। तो अभी यहाँ पे मैं हायर ग्रेड की पेंसिल को ही यूज़ कर रहा हूँ, कोशिश आप भी एक कीजिए। और यहाँ देखिए मैं बस एक अंदाज़ा ले रहा हूँ कि आइज़ तकरीबन यहाँ कहीं होंगी और बाकी जहाँ जहाँ डार्कनेस है, केवल अभी शुरू में केवल आपको डार्क वैल्यूज़ को फाइंड आउट करना है, face के अंदर भी और जो बैकग्राउंड में है उस पर भी। तो पहले मैं face के अंदर की डार्क वैल्यूज़ को ऑप्ट कर रहा हूँ, लाइट वैल्यूज़ पे मैं अभी ध्यान नहीं दे रहा। और कोई आउटलाइन नहीं ड्रॉ हो रही है यहाँ पे, कुछ भी नहीं ऐसे, बस केवल एक आइडिया लिया जा रहा है कि वैल्यूज़ इस तरह से होंगी। ये एक तरीके से कहा जाए तो एक, एक बैकग्राउंड क्रिएट हो रहा है, एक, एक इम्प्रेशन पेपर के ऊपर लाने की कोशिश की जा रही है। तो यही इम्पोर्टेंस है इसका, अप्रोच जो है इसका ये बहुत डिफरेंट है। देखिए अभी इस तरह से किया मैंने और अब पूरे वैल्यूज़ को मैंने एक ग्रे टोन दे दिया, तो कहीं भी अब वाइट टोन नहीं रह गई पेपर के ऊपर। ये पेपर अपने आप में एक ग्रे पेपर के, Toned paper के तौर पे कन्वर्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद अब मैं अब सेकंड लेयर पे आ रहा हूँ। पेंसिल मैं अभी भी वही यूज़ कर रहा हूँ, वुडलेस पेंसिल। आप चाहें तो कोई भी और पेंसिल यूज़ कर सकते हैं। अभी देखिए मैंने और हायर ग्रेड की पेंसिल ले ली, नाइन भी ले लिया मैंने। तो दैट डिपेंड ऑन यू कि जो आपके पास है उस पेंसिल को आप यूज़ करें। अब सेकेंड लेयर ऑप्ट कर रहा हूँ और, और अभी भी वही काम कर रहा हूँ, कोई आई वाई नहीं ड्रॉ की मैंने, केवल वैल्यूज़ को निकाल रहा हूँ, डार्क वैल्यूज़ कहाँ कहाँ होंगी और उसी के थ्रू इनके proportions को मैच करने की कोशिश करूँगा। मतलब इसमें हम और कोई तरीका नहीं ऑप्ट करने वाले हैं कि आ, कुछ ऐसे मेजरमेंट्स लेंगे या कुछ, केवल light और डार्क वैल्यूज़ कहाँ कितनी है उसको यूज़ करेंगे और कोशिश करेंगे कि कितने हद तक रिजल्ट्स हम अचीव कर पाते हैं। डेफिनेटली ये बात तो तय है कि हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स तो लाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, but we will try our best कि हम कैरेक्टरिस्टिक्स को निकाल के ला पाएँ, ना कि रियलिज़म और केवल रिसेम्बलेंस को निकालें। कोशिश ये रहेगी कि इनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो निकल के बाहर आएँ।
सो सेकेंड लेयर देखिए मैंने ऑप्ट की, उसके बाद धीरे धीरे मैं और लेयर्स को बढ़ा रहा हूँ। और पेपर जो है वो हल्का टेक्सचर्ड पेपर है, बहुत अच्छा टेक्सचर्ड नहीं है, कम टेक्सचर है पेपर पे। तो उसी हिसाब से हमें वैल्यूज़ को भी ज़्यादा और बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादा टेक्सचर होते तो कम लेयर पे ही काम हो जाता, बट टेक्सचर कम है, पेपर इतना अलाउ नहीं करेगा, तो आप ज़्यादा लेयर्स नहीं ऑप्ट कर सकते। तो ये थोड़ी सी लिमिटेशन होती है नॉर्मल पेपर में और टेक्सचर्ड पेपर में। टेक्सचर्ड में आप ज़्यादा लेयर अलाउ कर पाते हैं, तो आप जा सकते हैं, मतलब आपके पास ऑप्शन होता है, भले ही आपको कम लेयर पे वैल्यू मिल जाए, लेकिन आपके पास ऑप्शन ये रहता है कि आप और लेयर को चढ़ा सकते हैं और डार्कनेस बढ़ा सकते हैं। लेकिन जहाँ कम टेक्सचर होते हैं वहाँ पे आप कम लेयर पे चढ़ काम कर सकते हैं, तो तीन लेयर पे यही काम हो पाएगा यहाँ पे। तो थोड़ा इमेज को पास से देखिए और देखने की कोशिश कीजिए कि कहाँ लाइटनेस है, कहाँ डार्कनेस है, और उसके अकॉर्डिंगली आप भी light और डार्क वैल्यूज़ को ऑप्ट करने की कोशिश कीजिए। तो अभी जो मैंने वो किया है ये एक तरीके का ब्लॉकिंग वर्क हो गया कि हम ब्लॉकिंग कर दिया है हमने कहाँ कहाँ वैल्यूज़ कितनी होंगी, और जिस अक्सर लोग ब्लॉकिंग्स वगैरह के बारे में पूछते हैं, तो ये देखिए बहुत ही अच्छा तरीका है यहाँ पे जो हम ब्लॉकिंग को समझ पाएँ। तो अब मैं यूज़ कर रहा हूँ मेकअप ब्रश को। आप कोई भी ब्रश यूज़ कर सकते हैं, वाटर कलर ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं, और उसके थ्रू मैं वैल्यूज़ को स्प्रेड कर रहा हूँ और एक और टोन क्रिएट कर रहा हूँ पेपर के ऊपर, डार्क टोन क्रिएट कर रहा हूँ, ताकि जब मैं हाइलाइट्स के साथ आऊँ तो मुझे हर जगह पे एक ग्रे वैल्यू तो एटलीस्ट मिले ही मिले। तो उस लिए मैं इसको और थोड़ा सा स्मज कर रहा हूँ पेपर के ऊपर, वैल्यूज़ को थोड़ा लाइट कर रहा हूँ। और अब देखिए मैं यहाँ पे नीडेड इरेजर से हाईलाइट्स को जनरेट कर रहा हूँ। तो light and shades, shades को पहले हमने अचीव किया और उसके बाद अब इसको बोलते हैं सब्सट्रैक्शन मेथड। तो अभी हमने डार्क वैल्यूज़ को ऑप्ट किया, अब हम सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, डार्क वैल्यूज़ को हटा रहे हैं या उठा रहे हैं और धीरे धीरे light वैल्यूज़ को ले लेके आ रहे हैं। तो we are basically subtracting from dark to light. और अब मैं आ रहा हूँ आउटलाइंस की तरफ और धीरे धीरे मैंने देखिए एक स्पेक्ट को ड्रॉ किया और आई को उसके अंदर ड्रॉ किया। तो you can achieve it even देखिए अभी भी मैं उसमें फिर वैल्यूज़ को मैंने फिर स्मच कर दिया। तो हाँ, we are not sure end of the project तक हम श्योर नहीं होते कि वैल्यू ये फिक्स्ड है या नहीं है, और एंड ऑफ द प्रोजेक्ट तक हम shades के थ्रू ही आउटलाइंस को ले आते हैं। ये नहीं करते कि आउटलाइन पहले ड्रॉ कर ली अब उसके अंदर केवल shades को भरना है, ऐसा नहीं करते। इसमें ये करते हैं कि shades के ही थ्रू आउटलाइंस को क्रिएट करते हैं, धीरे धीरे वी इवॉल्व दिस, तो हम इसको इवॉल्व करते हैं, पेपर के ऊपर निकाल के ले आते हैं, ठीक है। सो इसलिए ये ज़्यादा चैलेंजिंग रहता है, इसलिए इसमें रिस्क बहुत बड़ा रहता है। और जनरली, जनरली artist इस तरीके को इस्तेमाल तभी करते हैं जब उनको अपनी या तो स्किल्स दिखानी होती हैं या फिर उनको वाकई में कहीं पे जैसे एक कंपटीशन में गए हैं, पोर्ट्रेट की कोई कंपटीशन है।
अब यहाँ देखिए मैंने इसको जूम इसलिए किया है ताकि आप ये समझ पाएँ कि जब मैं हाईलाइट्स को क्रिएट कर रहा हूँ तो पेपर के ऊपर कैसे दिख रहा है। तो बहुत क्लियर नहीं आपको साफ-साफ नज़र आएगा। जैसे smooth paper के ऊपर क्या होता है, आप जब हाईलाइट्स क्रिएट करते हैं तो बहुत अच्छे से पूरा का पूरा ग्रेफाइट को हटा देता है। बट टेक्सचर्ड पेपर में क्या होता है कि पूरी तरह से वैल्यूज़ नहीं हटती, हल्के हल्के स्पॉट्स और ब्लॉक्स नज़र आते रहते हैं। तो वही टेक्सचर्ड का पेपर का काम ही है एक्चुअली कि वो स्पॉट्स और वही वही एक इफ़ेक्ट क्रिएट करते हैं बाद में जब आप पोर्ट्रेट को फिनिश करते हैं। लेकिन ये एक चैलेंज भी रहता है क्योंकि जनरली आप सारी वैल्यूज़ वाइट नहीं ला पाते, कुछ वैल्यूज़ वाइट आती हैं, कुछ जगह पे डार्कनेस रह जाती है। This is again a challenging thing. तो अभी जो मैं बात कर रहा था कि जनरली ये artist तब अप्रोच इसको यूज़ करते हैं जहाँ पे उनको कहीं कोई कंपटीशन में जब जाते हैं, पोर्ट्रेट कंपटीशन होता है, तो वहाँ पे light डार्कनेस को अचीव या लाइव में इन टेक्निक्स को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि वहाँ पे artist की स्किल को देखा जाता है, ना कि उसके जो रिजल्ट्स आते हैं फाइनल उसको नहीं देखा जाता। वहाँ ये देखा जाता है कि आपका प्रोसेस कैसा था, तो इसलिए वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। खासकर लाइव डेमोन्स्ट्रेशन में भी जब कम टाइम में ज़्यादा रिजल्ट्स लाने हों, बहुत कम टाइम हो आपके पास, तो वहाँ पे क्रॉस एचिंग्स या फिर इन टेक्निक्स को जिसमें light and shades को अचीव करते हैं, खासकर जब चारकोल से ड्रॉ करते हैं तो वहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से इसको यूज़ किया जाता है, विलो चारकोल को यूज़ करके। आपने देखा भी होगा और काफ़ी किए हुए हैं ऐसे वीडियोज़, आप देख सकते हैं चैनल के ऊपर ही जा करके। तो इस तरीके से मज़ा बहुत आता है, रिस्क बहुत रहता है, और अगर आप इसमें स्किलफुल हो गए तो मैं ये दावा कर सकता हूँ कि इंडिया में बहुत ज़्यादा artist नहीं है ऐसे जो इस तरीक़ों से काम करते हैं। बहुत आपने बहुत बहुत ज़्यादा artist नहीं देखे होंगे, बहुत एक एकेडमिक लेवल की बात होती है ये, जिसमें हम light और डार्क वैल्यूज़ को आइडेंटिफाई करके फिर उसको आउटलाइंस को क्रिएट करते हैं, ना कि हम पहले आउटलाइन बना लें और फिर उसमें वैल्यूज़ भरें। वो तो एक बहुत बेसिक तरीका हो गया, बट जो ये तरीके हैं इसमें डेफिनेटली चैलेंज ज़्यादा रहता है और बहुत ज़्यादा अभी इसमें ज़्यादा फील्ड में भीड़ नहीं है, जिसको कहा जाए कि बाकी वाली फील्ड में तो बहुत ज़्यादा ऑलरेडी क्राउडेड है, बट इस तरीके से अप्रोचेज़ में अभी उतने बहुत सेलेक्टिव artist हैं जो इस तरीके से काम करते हैं और बहुत कम artist हैं। तो आपके लिए स्कोप बहुत अच्छा है, अगर आप इस तरह से काम कर पाएँ तो आप डेफिनेटली भविष्य में जा कर के एक बहुत ही भयंकर, एक ज़बरदस्त artist बनने वाले हैं। और अभी देखिए मैंने जूम करके भी दिखाया था कि आप पेपर को देखिए, पेपर को देखने की कोशिश कीजिए कि जो पेपर पे टेक्सचर है वो आपके लिए एक वाकई में आपको एक चैलेंज देते हैं कि भैया हम पे बना के दिखाओ, क्योंकि हमारे पे बहुत सारे एंड्यूलेशंस हैं, हमारे पे ऊपर और नीचे है, मतलब वैलीज़ हैं और हिल्स हैं, तो वो डेफिनेटली चैलेंज रहता है। और लेकिन इसको आप जब अगर करना शुरू करेंगे और आप सीखना शुरू करेंगे, अगर बिगिनर हैं आप, तो आप अगर आप इस पे काम कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही, आपके लिए समझ लीजिए बहुत ही अच्छी बात है कि आप इस पे काम कर रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं। और कोशिश मेरी यही रहती है देखिए फ्रेंड कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बता सकूँ, सिखा सकूँ। हर बार कुछ नया अप्रोच लाने की कोशिश करता हूँ मैं, ताकि अभी हम वही पोर्ट्रेट्स करते रहेंगे तो फिर वही वाली चीज़ हो जाएगी कि एक जैसा ही काम हो जाएगा। तो मेरी कोशिश हर बार रहती है कि हर बार कुछ ना कुछ अलग चीज़ आपको बताई जाए, कोई नई चीज़ निकाल के बताई जाए। तो आप देखिए यहाँ पे मैं क्लोज़अप कर रहा हूँ, जब हेयर को ड्रॉ कर रहा हूँ, बियर्ड के हेयर अक्सर लोग पूछते हैं, तो ये भी बहुत फिनिश्ड ऐसे नहीं होते कि एक लाइन आप आसानी से ड्रॉ कर लेंगे। इसमें भी बहुत सारे टेक्सचर की वजह से आप पूरी फ्रीडम आपको नहीं मिलती, ये चलता भी नहीं है बहुत आसानी के साथ पेपर पे। बट अगर ये चल जाए, जितना भी चलता है, वो इफेक्ट बहुत अच्छा देता है। जो, जो इम्प्रेशन क्रिएट होते हैं ना पेपर के ऊपर, वो वाकई काबिल तारीफ़ होते हैं जब आपके फिनिश होता है पोर्ट्रेट। तो जब आप उसको देखते हैं, क्लोजली देखते हैं या थोड़ा दूर रख के देखते हैं, तो इसीलिए लोग इसको बहुत अप्रिशिएट करते हैं। लोग इस पे काम करने में बहुत एक इंजॉयमेंट एंड फन को फील करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जो कैनवस पे जैसे पेंटिंग करते हैं आप, तो कैनवस के जो टेक्सचर होते हैं जो निकल के आते हैं, वही फीलिंग आपको यहाँ मिलती है जब आप इस तरह से पेपर पे ड्रॉ करते हैं और light and shades को खासकर ड्रॉ करते हैं देख करके, क्योंकि आउटलाइंस ड्रॉ करके नहीं, पहले light and shades क्रिएट करें, फिर उसके बाद धीरे धीरे उसमें वैल्यूज़ को निकाल के लाना। It's a very challenging thing, it's a very beautiful way of drawing something. तो इस टाइप के अप्रोचेस को आप भी करने की कोशिश कीजिए। मुझे ये पूरा यकीन है कि आपको इसमें बहुत मज़ा आएगा। आप ट्राई कीजिए। बहुत बिगिनर हैं तो फिर अभी डेफिनेटली आप बेसिक चीज़ों को पकड़िए, लेकिन अगर आप थोड़ा सा एमेच्योर artist हैं तो डेफिनेटली ट्राई करने की कोशिश कीजिए, लर्न करने की कोशिश कीजिए। art एप्रिशिएटर बनना भी बहुत ज़रूरी है कि आपको क्या चीज़ अप्रिशिएट करनी चाहिए वो उस चीज़ का भी अंदाज़ा होना चाहिए। एक अच्छा art अप्रिशिएट करना it's like an also an art, तो वो भी चीज़ समझ आनी चाहिए। तो फ़िलहाल इतना ही फ्रेंड, और मुझे उम्मीद है कि आपको ये tutorial आपका पसंद आया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछेगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you friends, thank you once again.